हेलो गाइस, लास्ट टाइम हमने economic zoology Part 1 देखा था। पार्ट 1 में हमने फिशरी, एपीकल्चर और पोल्ट्री इन पे डिस्कशन किया था। इस बार हम डिस्कशन करेंगे pearl culture, sericulture और Lac culture पे। तो देखेंगे एक एक पॉइंट डिटेल में करेंगे। Sericulture, sericulture, सेरी, सेरी मतलब सिल्क, कल्चर उनका कल्चर लेना यानी सिल्क का प्रोडक्शन लेना with the help of silk worm, rearing of silk worm for commercial production of silk. इसमें अगर इंडिया का रैंक देखा है तो इंडिया ये सेकंड रैंक पे आता है वर्ल्ड वाइड। फर्स्ट जो आएगा वो चाइना आएगा। इसमें पाँच मेजर टाइप्स होंगे, mulberry silk, tussar silk, muga silk, eri silk और ओक सिल्क। अब ये जो नाम दिए ये मोस्टली प्लांट्स के बेसिस पे नाम दिए। मलबरी सिल्क, जो सिल्क वर्म मलबरी प्लांट पर रहेगा उसे क्या कहेंगे? Mulberry silk. जो टसार प्लांट पर रहेगा tussar silk, muga silk, eri silk या फिर ओक। ये जो है ये प्लांट्स के नाम है जिनमें सिल्क वर्म फीड करेगा। अब मोस्टली ये जो सिल्क वर्म होगा, सिल्क वर्म का जो वर्म होगा ये वाला, इसे क्या कहेंगे? कैटरपिलर। अब ये फीड करेगा होस्ट प्लांट पे, यानी जिस प्लांट पे ये रहेगा उस प्लांट्स को क्या कहेंगे? होस्ट। और इसे क्या कहेंगे? गेस्ट, यानी उस प्लांट पे ये गेस्ट रहेगा, यानी इस उस प्लांट का, होस्ट प्लांट का ये न्यूट्रिशन कैप्चर करेगा। अब न्यूट्रिशन कैप्चर करेगा तो ये मोस्टली क्या खाएगा? लीव्स। ये मोस्टली क्या खाएगा? लीव्स। उस प्लांट्स के ये लीव्स खाएगा। <clears throat> अब लीव्स जैसे खाएगा तो ये सिक्रेट करेगा एक लिक्विड अपने सलाइवरी ग्लैंड से, उसे क्या कहेंगे? Pasty secretion. Pasty secretion, pasty secretion मतलब वो लिक्विड लाइक होगा सिक्रीशन। जैसे जैसे वो सिक्रीशन सिक्रेट करेगा वो लिक्विड लाइक होगा, और लिक्विड क्या होगा? उसके बॉडी के ऊपर रैप होता जाएगा। जैसे वो लिक्विड एयर के कांटेक्ट में आएगा ये सॉलिड फॉर्म फॉर्म करेगा। अब सॉलिड फॉर्म में आएगा तो ये थ्रेड लाइक एक राउंड बनाएगा, थ्रेड लाइक अपीयरेंस ये फॉर्म करेगा। और जैसे थ्रेड लाइक अपीयरेंस फॉर्म करेगा उसके बॉडी के ऊपर ये ऑलरेडी राउंड हुआ होगा। तो जब कैटरपिलर के ऊपर ये थ्रेड लाइक अपीयरेंस फॉर्म होगा तो उसे क्या कहेंगे? ककून। ये ककून ऐसा दिखेगा, ये होगा ककून। मतलब क्या होगा? फर्स्ट कैटरपिलर, सेकंड ककून और थर्ड सॉरी फर्स्ट लार्वा होगा, सेकंड ककून और थर्ड कैटरपिलर। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया, ये जो है ये मॉथ, ये मॉथ ने यहाँ पे अंडे दिए। ये अंडे जो एक ही टाइम में बहुत सारे अंडे देगा ये, और ये लीव्स के नीचे वाले हिस्से पे देगा। जो लीव्स का नीचे वाला हिस्सा होगा ये इस पे अंडे देगा और उड़ जाएगा।
ठीक, मोस्टली इसके छः स्पेसीज होंगे। जो मलबरी सिल्क होगा उस पर बॉम्बैक्स मोराई रहेगा, ये वाला बॉम्बैक्स मोराई। टसार सिल्क पे एंथ्रिया पैफोस, ये वाला। मुगा सिल्क पे एंथ्रिया असाम्स, ये वाला रहेगा। ईरी सिल्क पे अटैक्स रेसिनी, ये होगा। ओक सिल्क पे एंथ्रिया पेरनी और जायंट सिल्क पे अटैक अटलास अल्टास सॉरी। ये जो है ये सारे के सारे स्पेसीज होंगे कि जो रेयरिंग कर सकते सिल्क वर्म प्रोडक्शन में। मोस्टली हम कमर्शियली अगर देखा जाए तो बॉम्बेक्स मोराई यूज़ करेंगे। इसको अगर फीड करना है तो मोस्टली मलबरी लीव्स देना पड़ेगा। तुती का पेड़ बोलते उसको, तुती के पेड़ के पन्ने जो होते वो पन्ने यहाँ पे डाल देते और वो उनको फीड करके अपना <coughs> ककून फॉर्म करेगा। यूज़ कर सकते कैस्टर, ओक या फिर टीक लीव्स का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, उनकी फीडिंग में ये आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं होता है। तो इसमें इसके अगर डिसीज देखा जाए तो प्रोटोजोन डिसीज होगा, पेब्राइन प्रोटोजोन डिसीज ये ऐसा होगा, इनके बॉडी में इन्फेक्शन होगा और ये मरेंगे। वायरल या फिर बैक्टीरियल डिसीज अगर देखा जाए तो फ्लैचेरी ये वाला होगा, इनकी बॉडी सिकुड़ जाएंगी। फंगल डिसीज अगर लोग देखा तो मस्कैरेडिन, इनके बॉडी के ऊपर फंगस प्रोड्यूस होना शुरू होगा और ये यानी हर एक डिसीज में क्या होगा, ये मरेंगे। मरेंगे तो इकोनॉमी झट से गिरेगी, जो कमर्शियल प्रोडक्शन लेना है वो प्रोडक्शन क्या होगा, गिरेगा। वायरल डिसीज अगर देखा जाए तो ब्रासरी ये वाला काले पड़ जाएंगे, वो हम क्या होंगे यहाँ पे ब्लैक अपीयरेंस फॉर्म होगा। नेक्स्ट देखा जाए तो Lac culture. अब Lac culture मतलब प्रोडक्शन ऑफ लैक। अब लैक क्या होता है, लैक मिलाया जाएगा टकार्डिया लाका या फिर केरी लाका से, जो लैक सील करने के लिए भी यूज़ करते हैं। अगर कोई लॉक किया तो लॉक करते वक्त जो रेड रेड हम डॉट डालते हैं उसके ऊपर, वो क्या होता है, लैक। ये लैक मोस्टली ये भी होस्ट प्लांट पे डिपेंड रहेगा। होस्ट प्लांट यहाँ पे हो गए बनियान, साल, पलश, बेरी, इस प्लांट पे ये रह सकता है। इस प्लांट पे जब रहेगा तो इस प्लांट का ये सैप चूज़ करेगा, जिस भी फिग पे ये रहेगा, टिक पे ये रहेगा, उस ब्रांच का ये क्या करेगा, सैप सक करना शुरू करेगा। इसमें मोस्टली क्या होता है कि जो मेल होता है उसमें विंग्स होते, लेग्स होते, लेकिन जो फीमेल्स होती है उसमें ना विंग्स होते, ना लेग्स होते, ना आइज होती, यानी उसे कुछ दिखता नहीं है।
लेकिन फेवरेबल कंडीशन में ये क्या करेगी, सैप चूज करेगी प्लांट का, लेकिन जब अनफेवरेबल कंडीशन आएगा यानी वो प्लांट सूखने लगेगा इन शॉर्ट, तो क्या होगा, ये जो फीमेल है, ये फीमेल क्या करेगी, एक प्रोटेक्टिव कवरिंग सिक्रेट करेगी अपने बॉडी के ऊपर, तो उसे ही क्या कहेंगे, लैक। तो इस लैक में मोस्टली क्या होगा, रेजिन्स होंगे, 68 टू 90% रेजिन्स होंगे, dyes 2 to 10% dyes colours उसमें होंगे, मोस्टली रेड कलर या फिर ब्राउनिश कलर में ये होगा, वैक्स 6% या फिर albuminous substance 5 to 10%, wax और अल्बुमिनस सब्सटेंस से इनके ऊपर शाइनिंग आएगी, या फिर मिनरल्स 3 टू 7%, रेजिन्स और मिनरल्स ये बॉन्ड फॉर्म करेंगे, इस, इससे क्या होगा, ये एक सॉलिड सब्सटेंस बनेगा। अब लैक अगर निकालना है तो उस जो ट्विग होगी उसको स्क्रैप करना पड़ेगा। स्क्रैप करना पड़ेगा मतलब ये जो सेक्टर है ये सेक्टर पूरा निकालना पड़ेगा। अब निकालने के बाद ये ऐसा दिखेगा, उसे क्या कहेंगे, शेल लैक। ये ऐसा भी दिखेगा, यानी डिफरेंट टाइप के लैक्स होंगे, ये बटन लैक्स भी होंगे वहाँ पे, ये बनाया जाएगा। सीड लैक जो छोटे जो क्रशिंग पार्ट में मिलेगा, शेल लैक शेल यानी आउटर कवरिंग पे मिलेगा, या फिर स्टिक लैक ये स्टिक जैसा बाहर निकलेगा। इसके यूजेस अगर देखे जाए तो वर्निशेस बनाने में, यानी किसी भी चीज़ के ऊपर अगर कोई लेयर लगाना है तो ये लेयर लगाने में भी हम यूज़ कर सकते, पेंट्स में यूज़ कर सकते कलर देने के लिए, या फिर उसकी ऑयल पेंट्स जो होते हैं ये इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। Polishes, gramophones record, gramophones record पता होगा, बड़ा वाला एक डिस्क होगा, उसको बनाने के लिए भी ये lac use by printing inks, जो इंक प्रिंट में यूज़ होता है ये भी लैक से बनेगा। बटन्स या फिर पॉट्स, जो शर्ट्स के बटन्स होते या फिर किसी भी चीज़ के बटन्स होते, वो बटन्स ये बनाने में यूज़ होंगे। पॉट्स बनने में भी ये हेल्प करेगा। Filling of ornaments such as bangles and brackets also insulating material, या फिर बैंगल्स, बैंगल्स के ऊपर जो डिज़ाइन होती है रेड कलर का मैं स्पेसिफिकली, तो उसमें ये यूज़ होगा। या फिर ब्रेसलेट्स, मोस्टली इंसुलेटिंग मटेरियल हम इसे यूज़ करेंगे, यानी वायर्स जैसा ये काम करेगा एज अ इंसुलेटिंग मटेरियल। अगर वुड के ऊपर ये लगा दिया तो वुड <clears throat> और जो भी कीड़ा होगा जो वुड को खाएगा वो खाने में एक दीवार ये फॉर्म करेगा, प्रोटेक्टिव मटेरियल फॉर्म करेगा ये।
थर्ड देखेंगे pearl culture. अब pearl culture मोस्टली ये ऑयस्टर से मिला जाएगा। जिस ऑयस्टर से मिलेगा वो क्या, उसे क्या कहेंगे, पर्ल ऑयस्टर। जिस ऑयस्टर से पर्ल हम सिक्रेट करेंगे उसे क्या कहेंगे, पर्ल ऑयस्टर। मोस्टली ये पिंक्टाटा वल्गैरिस, ये होगा मोलुस्कन से होगा, ये वाला, ये अंदर का स्ट्रक्चर होगा। अगर ये देखा जाए तो शेल होगा, शेल को अगर खोला जाए तो ये सारे मस्कुलर पार्ट इसके अंदर होगा, इसलिए इसे शिफ्ट किया है मोलुस्का में। ये मोस्टली मेड होगा कैल्शियम कार्बोनेट से, C O C, C A C O three या फिर कोल्किटिन। ये जो मटेरियल होगा कोल्किटिन, ये एक शाइनिंग पार्ट मारेगा, एक शाइनिंग पार्ट देगा <clears throat> पर्ल को। अब father of pearl industry Kokichi Mikimoto, इसे भी कहेंगे क्योंकि इसने, इस इंडस्ट्री ने, कोकिची मिकिमोटो ये एक इसका नाम है, पर्सन का नाम है। तो इन्होंने क्या किया था कि पहली बार पर्ल कैसे फॉर्म होता है ये बताया था और सबसे पहले प्रोडक्शन लेना शुरू किया था। ये मोस्टली जापान में होगा कोकिची मिकिमोटो, और जापान को ही फर्स्ट रैंक मिला है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जापान में होगा पर्ल का। अगर पर्ल प्रोडक्शन देखा जाए तो ये जो मस्कुलर पार्ट होगा, इस मस्कुलर पार्ट में ये जो कंपार्टमेंट्स दिख रहे हैं ये सारे क्या है, पर्ल्स। तो ये फॉर्म कैसे हो गए? अब ये देखो, ये यहाँ पे दिया है <clears throat> मदर पर्ल। अब मदर पर्ल में यानी इसके अंदर अगर कोई बॉडी चला गया, फॉरेन बॉडी, यानी कोई छोटा पार्ट सैंड का या फिर किसी भी चीज़ का अगर चला गया तो ये इसके बॉडी में क्या होगा, चुभता है, चुभे ना, इसलिए ये क्या करेगा, ये जो मेंटल एपिथेलियम है, मेंटल एपिथेलियम मतलब आउटर कवरिंग, ये इसके ऊपर शिफ्ट करना शुरू करेगा। और नैक्र, नैक्र मतलब ये वाला येलो वाला मटेरियल, ये इसके अंदर शिफ्ट करना शुरू करेगा। तो जब ये शिफ्ट करेगा तो उसको दर्द नहीं होगा, इसके जो मसल्स है, मसल्स को वो हानि पहुंचाएगा। तो जब ये फॉर्म करेगा तो ये एक सिक्योरी सॉकेट में चला जाएगा। तो जो सॉकेट होगा उसे हम क्या कहेंगे, पर्ल। तो वो सॉकेट हम बाहर निकालेंगे, तो जैसे बाहर निकालेंगे शायद से ऑयस्टर मर भी सकता है, मरता ही है ऑयस्टर। अगर प्रॉब्लम होगा sericulture, Lac culture या फिर pearl culture में तो कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। सारे वीडियो अगर चाहिए होंगे तो इस लिंक पे आप जा, जा सकते। ये मेरा सिंबल है Biology Adda। नेक्स्ट लेक्चर होगा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर पे। Thank you and all the best.